कुनाल भूरा आज हम वन कंसेप्ट वन क्वेश्चिन की सीरीज के अंदर अगले क्वेश्चिन की बात करते हैं चलिए इसके लिए ना बच्चों हमको एक टेबल की जरुवत पड़ेगी देखते हैं अगर जीरो डिजिट होता है तो हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों नेम उसको लिए लिए लिखते हैं निल अगर वन होता है तो उसके लिए हम क्या लिखते हैं अन ऐसे ही successively 2 के किलेते हैं court लिखते हैं five के लिए हम लिख्थे है paint six के लिए है eggs seven के लिए इट के लिए लिए की 119 का क्या होगा चली टेबल की मदद से आप ही मेरी मदद कीजिएगा में लिए हैं में लिवल दिएत को कि दो कि अड़ेता हूं थीक हैricka दो बार वार दिया से एक बार 12 का था एक और बार वज़ीन रहे को कि अच्छा एक और बार में तोम क्या लिखाएंगे वापस एक और बार वरन लिखेंगे तो वन के लिए क्या वर्ड है बताओ अन अब 9 के लिए क्या वर्ड है ए तो हमने क्या लिख दिया आगे क्या लगा देते हैं बच्चों इम लगा देते हैं कभी कभी भी कोई भी नेम आए न आपको तो जब पूरा complete हो जाए तो उसके बाद हमें क्या लगाना पड़ता है इम इस टाइप का यह आई-उ-पे-सी nomenclature होता है अगर हमें समझिए अगर हम एक बार option की मतलब से कोशिश करते हैं कि उन्होंने देखे क्या क्या रखा है तो चलिए अन अन का क्या मतलब होता है ll valoda लिखा है अन क्या लिखाए वापस और आध्यम स्था गया वंक अगया आज़र यह 118 चलिए अगला बताए अन क्या लेकश क्लिभ निल निल मतलब जीरो और इनियं का मतलब क्या होता है इनका मतलब nine यह किए ना हो गया, 109, अब वापस काया लिखा है फौर्थ option में, un one, वापस un लिखा है यों वापस one लिखा है, un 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 in him, मतलब ट्रिपल वन की बात की है उसने, आखिर में second option हम करते हैं, un मतलब one, un मतलब वापस one, un in यानि मतलब 9, तो अंसर आ गया है इसका option two, कमेंट में आप में से बताइए 120 के लिए में क्या लिखोंगा थैंक्यो एवरिवान